तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके इस अपने YouTube channel vocab booster पे। आज हम लोग जानेंगे कि कैसे कोई भी common error हम लोग आसानी से पकड़ सकते हैं उसमें बिना कोई देर किए। ओके, सो कोई भी common error हो, यानी कि ग्रामेटिकल एरर किसी भी सेंटेंस में हो, बहुत ही आसानी से पकड़े जा सकते हैं। बस थोड़ा सा हमारे साथ आप आप अपना समय दीजिए, बस थोड़ा सा। इसके बाद आप हर एक ग्रामेटिकल एरर को पकड़ने में समर्थ होंगे। क्लियर है? ओके, सो देखते हैं क्या है और ऐसा कहां पे मिस्टेक हो सकता है, ऐसा कौन सा सेंटेंस होगा जो हम लोग लिख कर गलती कर देते हैं और उसे सही बनाने के लिए, उसे करेक्ट बनाने के लिए हम उसका यूज करते हैं। ओके, सो आखिर हम लोग देखते हैं कि आखिर किस तरह के सेंटेंसेस गलत हो सकते हैं और किस तरह के सेंटेंसेस सही हो सकते हैं। क्लियर है? ओके, सो यहां पे आपको फर्स्ट नंबर में दिख रहा होगा, first number, he flew into rage, he flew into rage. तो आप इस सेंटेंस को सही मान रहे होंगे, लेकिन नहीं, आप यहां पर देखेंगे कि आर्टिकल ए का प्रयोग नहीं किया गया है। सबसे पहली बात तो ये, okay, so he flew into यहां पे नहीं किया गया है और इसी की वजह से ये सेंटेंस क्या होता है, रॉन्ग होता है। ये सेंटेंस बिल्कुल गलत होता है, इनकरेक्ट होता है। ओके, तो क्वेश्चन उठता है कि आखिर इससे का सही सेंटेंस क्या होगा, इसका करेक्ट सेंटेंस आखिर होगा तो होगा क्या। तो टेंशन ना लीजिए, इसके लिए भी हम आपको दे रहे हैं ना, कोई चिंता नहीं करिए। देखिए यहां पे हम लोग इसका सही यानी कि करेक्ट सेंटेंस यूज करेंगे, he flew into rage, into rage, फिर से वही क्वेश्चन है ना, तो घबराइए नहीं, हम हैं अभी यहीं पे, ठीक है। ही फ्लू इनटू, यहां पे आर्टिकल ए हमें देना पड़ेगा। अब जाके ये जो सेंटेंस होता है ना, अब जाके ये जो सेंटेंस होता है बिल्कुल करेक्ट होता है। ओके, तो आपको ही फ्लू इनटू रेज नहीं लिखना होगा, नहीं तो वो सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा। आपको इसके जगह पे लिखना होगा कि he flew into a rage, he flew into a rage. Clear है? ओके, सो अगले नंबर देखते हैं, second number, he prides on his victory, he prides on his victory. ये सेंटेंस बिल्कुल वापस से गलत हो जाता है, ये सेंटेंस वापस से गलत हो जाता है। तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, आखिर ये यहां पे क्या, किस चीज का प्रयोग नहीं किया गया जिसकी वजह से ये सेंटेंस गलत हो गया। ओके, सो देखते हैं क्या है इसमें, कहां पे दिक्कत है। तो इधर रखा गया है ही प्राइड्स हिमसेल्फ, क्या देना पड़ेगा हमें, हिमसेल्फ। ओके, अगर हम यहां पे दे देते हैं हिमसेल्फ, अगर आपको दिख जाए किसी भी सेंटेंस में प्राइड्स, क्लियर है, तो उसके बाद आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज करना ही पड़ेगा। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन करने का मतलब कि सेल्फ वाले जितने भी प्रोनाउन हैं, myself, himself, themself, yourself, okay, ये जितने भी होंगे ना, आप यहाँ पे सब्जेक्टिव केस को देखकर आप उसके साथ आने वाला रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज कर सकते हो। ओके, सो आगे तो आगे से दिक्कत नहीं ना होगा। ओके, अगर आपको दिख जाए वर्ब प्राइड्स तो इसके बाद आप याद रखेंगे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज करेंगे। ओके, दिक्कत होगा नहीं ना। ओके, देखते हैं नंबर थ्री के क्वेश्चन को। तो यहां पे देखते हैं कि I wrote him yesterday, I wrote him yesterday. इसे भी जानकर आपको हैरानी होगी कि ये जो है बिल्कुल ये सेंटेंस गलत है। क्या है ये सेंटेंस? बिल्कुल गलत है। I wrote him yesterday बिल्कुल सेंटेंस गलत है। इसका करेक्ट क्या होगा? आखिर इसका करेक्ट क्या होगा? तो कुछ नहीं, बस इसे देखो, I wrote यहां तक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे हिम है, इसमें भी, लेकिन एक चीज छूटा हुआ है, हमें इसी जगह पे देना पड़ेगा I wrote to him, I wrote to him, okay, I wrote to him yesterday. अब समझ में आया ना? इस सेंटेंस को आप इस तरह से नहीं बल्कि आपको लिखना पड़ेगा I wrote to him yesterday. कोई दिक्कत होगा क्या? नहीं ना, आग लगाओगे तो ठीक है। I wrote to him yesterday, कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, देखते हैं। सो ये सेंटेंस क्या होता है? करेक्ट होता है। क्लियर? क्लियर है? ओके, देखते हैं फोर्थ नंबर में क्या है। फोर्थ नंबर में है कि he knows me an honest man, he knows me an honest man. यहां पे भी ये सेंटेंस बिल्कुल इनकरेक्ट है। क्या है? इनकरेक्ट है। इसे हमें करेक्ट बनाने के लिए बस कुछ नहीं, आप आगे वाला सेंटेंस देखिए, ही नोज यहां तक तो है, कोई दिक्कत नहीं है, ओके, मी भी है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां पर जो ऑब्जेक्ट है उसे हम लोग लिखेंगे to be an honest man. He knows me an honest man नहीं, ये गलत है। क्लियर है? हमें इसके लिए करेक्ट लिखना होगा he knows me to be an honest man, ये होगा बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट। ओके, कोई दिक्कत नहीं। ओके, देखते हैं अगला फिफ्थ नंबर। फिफ्थ नंबर फिफ्थ नंबर है he does not know to write, he does not know to write. ये आप बार बार पढ़े होंगे मेरे दोस्त, यहाँ पे आप बार बार पढ़े होंगे, लेकिन अगर यहाँ पे नहीं बन पाता है तो हम हैं यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ से सीख के जाइए ना, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आ रहा है ना इन सबका एक कभी, तो आप प्लीज कमेंट में यस और नो डाल दो अगर आ रहा है तो, क्लियर। अगर नहीं आ रहा है ना तो हम यहाँ पे हैं सुधारने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, सो देखते हैं आगे, देखते हैं। He doesn't know, okay, to write, यहां तक तो बिल्कुल सेंटेंस मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, आगे देख रहे हैं टू राइट, नहीं ऐसा नहीं करेंगे, टू राइट नहीं बल्कि हमें यहां पे डालना होगा how to write, how to write, clear है। He, he does not, he does, he does not know how to write, clear. आगे से दिक्कत होगा नहीं ना। ओके, सो ये सेंटेंस क्या था, रॉन्ग, और ये सेंटेंस है राइट। कभी दिक्कत होगा नहीं ना, होगा तो हम यहाँ पे हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। ओके, आगे देखते हैं सिक्स नंबर। सिक्स नंबर में देखते हैं this book is useful as that, this book is useful as that. आपको लग रहा होगा कि ये सेंटेंस सही है, लेकिन नहीं, जानकर हैरानी होगा कि ये भी सेंटेंस बिल्कुल गलत है। क्या है, गलत है। तो क्यों? तो आप पॉजिटिव डिग्री जानते हैं ना, पॉजिटिव डिग्री तो जानते हैं ना, बस उसी के कारण। देखिए क्या करना होगा हमें, इस जगह पे हमें सुधारना होगा। दिस बुक इज एज, यहां पे लगा दीजिए as, this book is as useful as that, this book is as useful as that, this book is as useful as that, हो जाएगा ना, कोई दिक्कत होगा नहीं ना। This book is useful as that नहीं, this book is as useful as that, this book as useful as that, याद रहेंगे। ओके, दिक्कत होंगे नहीं ना। ओके, चलिए अगला देखते हैं। अगला है सेवन नंबर, सेवन नंबर है वी शुड प्रे गॉड। बिल्कुल फिर से वापस से गलत होता है ये सेंटेंस, यहां पे हमें कुछ लगाना पड़ेगा। ओके, और वो होगा प्रीपोजिशन। ओके, क्या होगा, प्रीपोजिशन। सो हम यहां पे देखेंगे इसका करेक्ट सेंटेंस बनाते समय कि आपको यूज करना पड़ेगा वी शुड प्रे गॉड। ये सेंटेंस सबसे पहले तो ये बता दें कि ये गलत है, और इसे राइट बनाने के लिए, इसे करेक्ट बनाने के लिए वी शुड प्रे, टू का यूज करेंगे। We should pray to God, we should pray to God. कोई दिक्कत होगा नहीं ना, बहुत ही आसान है, एकदम बिल्कुल लॉलीपॉप बना दूंगा कोई भी क्वेश्चन, चाहे वो common error का हो या फिर और कोई चीज का, बस थोड़ा सा समय दीजिए। ओके चलिए, तो यहां पे क्या हो जाएगा, समझ में आया? We should pray to God, we should pray to God, ना कि बिल्कुल टू के साथ लगा दीजिएगा, बस सेंटेंस हो जाएगा गलत। ओके ओके, सो आगे देखते हैं एट नंबर। ओके, एट नंबर में है कि ओपन पेज 51, फिर से ये सेंटेंस होता है गलत। ओके, सो ये सेंटेंस फिर से क्या है, गलत है, बिल्कुल गलत है। यहाँ पे कुछ सोचना ही नहीं, बस ऐसा सेंटेंस देखिए ना, काट दीजिए। आपको इस जगह पे लिखना होगा ना कि open at, open at page 51। Okay, इस सेंटेंस के लिए हमें एक राइट सेंटेंस यूज करना पड़ेगा और राइट सेंटेंस बनाने के लिए हमें यहाँ पे ओपन के साथ एट प्रीपोजिशन का यूज करना पड़ेगा। कोई दिक्कत हो क्या? नहीं ना। ओके, बिल्कुल करेक्ट। ओके, सो उम्मीद करेंगे कि ये क्लास आपको बहुत ही मज़ेदार लगा होगा और ये भी उम्मीद करेंगे कि आपको ये क्लास से कुछ सीखने को जरूर मिला होगा, और मिला है ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और बेल आइकन को दबाना ना भूल-, भूलिएगा, इससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आने वाली आपके पास सबसे पहले।